Hello everyone, welcome to ixamBee. दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज के अपने इस video में हम डिस्कस करेंगे kurukshetra magazine को, उसको हम क्विकली रिवाइज करेंगे। ऑल्दो ये जो PDF आपको होगा वो आपको टेलीग्राम चैनल पे हमारे मिल जाएगा, AgriBee Telegram channel पे, तो आप उसे ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको PDF मिल जाएगा। बहुत डिटेल PDF है, हम कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे। ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप देखो हमारे पॉलिटिकल या फिर इंडियन कंटेक्स्ट में अभी भी agriculture मार्केटिंग एक बहुत ज्वलंत मुद्दा है, जब से फार्मर प्रोटेस्ट है, तो ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट है। और rural marketing, क्योंकि गवर्नमेंट का भी बहुत ज़्यादा फोकस है, आप सभी को पता है कि agriculture में जो सबसे ज़्यादा लिमिटिंग है वो क्या है, पुअर rural marketing इंफ्रास्ट्रक्चर, या हम कह सकते हैं पोस्ट प्रोसेसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, या फिर पोस्ट हार्वेस्ट कुछ भी चीज़ होता है वो सब लिमिटिंग है। उसी वजह से फार्मर की इनकम नहीं बढ़ पाती है, उसको रिम्यूनरेटिव रिटर्न्स नहीं मिल पाते हैं। तो इसी को एड्रेस किया है इस बार के September 2021 के इशू में rural marketing. तो हम ये देखेंगे कि गवर्नमेंट क्या क्या चीज़ें इसमें कर रही है। डिटेल के लिए आप इस बार का इशू पढ़ सकते हैं। एंड जो भी स्टूडेंट्स NABARD Phase 2 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर नेक्स्ट टाइम NABARD के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो वो जरूर पढ़ें। जुलाई का इशू, अगस्त का इशू एंड September का इशू, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जुलाई का इशू रूरल डेवलपमेंट पे था और अगस्त का agriculture पे, एंड then अभी ये rural marketing पे है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं हम अपना। सबसे पहले रूरल प्रोडक्ट मार्केटिंग में, तो यहाँ पे देखिए rural product marketing, rural product को हम कैसे मार्केट कर सकते हैं, उसको कैसे ब्रांड कर सकते हैं और क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए और क्या लिमिटेशंस हैं, ये इसमें डिस्कस किया गया है। तो सबसे पहले चैलेंजेस क्या है, एक तो लो लैंड होल्डिंग है। लो लैंड होल्डिंग होने की वजह से क्या होता है कि फार्मर बहुत ज्यादा प्रोड्यूस नहीं कर पाता। जब हम बहुत ज्यादा प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं तो डेफिनेटली आपको पता है होलसेल के लिए बहुत ज्यादा प्रोड्यूस आपके पास होना चाहिए, तभी आप नेगोशिएट कर सकते हो या मार्केट कर सकते हो। बहुत थोड़े से प्रोड्यूस का बहुत ज्यादा कुछ नहीं कर सकते हैं, तो लोअर स्केल ऑफ प्रोडक्शन होता है। सीजनल प्रोडक्शन है, सीजनल बाइंडिंग, उसके पास, अ, क्या है कि खरीफ सीजन का है तो उसको उसी टाइम पे उसको डिस्पोज करना है, नेक्स्ट सीजन में वो नहीं कर सकता या क्लाइमेटिक कंडीशन अच्छी नहीं है तो प्रोडक्ट उस पर भी डिफाइन होता है। देन स्कैटर्ड प्रोडक्शन सेंटर्स हैं, फार्मर्स इंडिविजुअली प्रोड्यूस करते हैं, एपीएमसी में जाके डायरेक्ट सेल कर देते हैं, तो कोई कोलैबोरेशंस नहीं है, जिसकी इसी वजह से गवर्नमेंट फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस या फिर क्लस्टर अप्रोच लेकर आती है। लो डिमांड है रूरल एरियाज में, तो होता क्या है कि क्योंकि हर कोई सेम फार्मिंग ही कर रहा है तो वहां पे कोई प्रोडक्ट की बहुत ज्यादा डिमांड नहीं हो पाती है, और क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी या मार्केटिंग फैसिलिटी अच्छी नहीं है तो बेटर प्राइस नहीं फैच हो पाते हैं फार्मर को। जबकि आप देखोगे भले ही गांव में प्राइस ना मिल रहे हो, बट जो हमारा अर्बन एरिया है वहां पे वो बहुत महंगा बिक रहा होता है। तो वो जो डिस्पैरिटी है वो ड्यू टू लिमिटेड इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से ही है। Limited access to the remunerative market जो अर्बन एरियाज में आप सभी ने देखा है। अगर आप बड़े मॉल में जाएंगे तो आप वहां सिंपल देखिए कि जो अगर एक अनियन है, अनियन को चॉप्ड अनियन होगा तो वो सिंगल चॉप्ड अनियन आपको थर्टी टू ट्वेंटी रुपी का पर पीस मिलेगा, जबकि आप देखते हो अगर आप नॉर्मल मार्केट में जाओगे बीस से तीस रुपए किलो प्रेजेंट कंडीशन के हिसाब से आपको अनियन मिल जाएगा। तो ये डिफरेंस रहता है ये प्रोडक्ट बनाने में, प्रोडक्ट की ब्रांडिंग में और उसकी मार्केटिंग में डिफरेंस है। ये सारी चीजें मार्केट रूरल एरिया में अभी भी अवेलेबल नहीं है।
देन ट्रांसपोर्टेशन एक अपने आप में बहुत बड़ा कांस्टेंट है। और देन वेयर हाउसिंग, आप सभी को पता है agriculture पेरिशेबल है, उसकी शेल्फ लाइफ बहुत कम होती है, तो उसको प्रिजर्व करना और फिर ऐसे वेयर हाउसेस, कोल्ड स्टोरेज बनाना अपने आप में अभी भी एक चैलेंज है। देन इनफेक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन चैनल है, लैक ऑफ अवेयरनेस है, लिटरेसी नहीं है, और many language and diverse culture. एक तो बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं, डाइवर्स कल्चर है, तो जो प्रोडक्ट है ना, अगर कोई भी प्रोडक्ट बनाए तो आप देखिए कि आप जैसे ही थोड़ा सा रीजन चेंज करते हैं तो लैंग्वेज बैरियर, कल्चरल बैरियर्स आ जाते हैं, तो उसकी वजह से भी काफ़ी दिक्कत होती है रूरल एरिया में प्रोडक्ट बनाने में। तो क्या फॉरवर्ड हो सकता है, वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है कि एम्फेसिस किया जाए एग्रीगेशन में, मतलब सिंगल सिंगल ना करे फार्मर मार्केटिंग, वो ग्रुप में करे। Creating localise market through rural marts, तो रूरल मार्ट्स बनाए जाएं सो दैट कि लोकलाइज मार्केट बन सके। कोलैबोरेशंस विद कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग भी कह सकते हैं, या फिर डायरेक्ट कोलैबोरेशन। हर टाइम नए प्रोडक्ट डेवलपमेंट पे एम्फेसिस होनी चाहिए रादर देन की रॉ। अभी आप देखो कि जितना भी agriculture प्रोड्यूस है वो एपीएमसी मार्केट में बिल्कुल रॉ सोल्ड कर दिया जाता है बाय द फार्मर्स। उसके बाद जो मैन्युफैक्चरर है या प्रोसेसर है वो उसको प्रोसेस करता है, तो फिर सारा बेनिफिट उसका होता है, या फिर जो भी आपको कोई प्रॉफिट उसका होता है, फार्मर का कोई बेनिफिट या प्रॉफिट नहीं होता। तो फार्मर भी फोकस करें प्रोडक्ट डेवलपमेंट के लिए। स्किल प्रोवाइड की जाए, communication, promotion of rural product, digital and online marketing, eNAM एक उसी के लिए एक स्टेप है, direct marketing of rural products and good branding. तो good branding is again this is important. और इसके लिए क्या है कि बहुत सारे कांस्टेंट है, उन कांस्टेंट को दूर किया जाए तो गवर्नमेंट ने उसके, उसको दूर करने के लिए एसएचजी हैं चाहे एफपीओज हैं, उसकी मदद से गवर्नमेंट इसको करना चाह रही है। आप देखो कि गवर्नमेंट इसी डायरेक्शन में काफी सारे वर्क कर रही है। देन मार्केटिंग स्ट्रेटजी की बात की जाए तो प्रोडक्ट स्ट्रेटजी बनानी होगी, price strategy and then promotion strategy and product placement and distribution strategy. तो जब भी हम मार्केटिंग पढ़ते हैं, अगर आप नॉर्मल में भी मार्केटिंग कंसेप्ट पढ़ते हो तो उसमें भी फोर पी होते हैं। तो वो फोर पी मेनली इसी चीज को डिफाइन करते हैं कि किसी भी प्रोडक्ट की जो साइकिल होती है, उसके जो फेज होते हैं, उसमें four P are important. That is, सबसे पहले तो प्रोडक्ट अपने आप में एक अच्छा होना चाहिए, देन उसका प्राइस स्ट्रेटजी, देन उसकी प्रमोशन, मार्केटिंग। आज के टाइम पे आपको पता है अगर प्रमोशन सबसे ज्यादा अच्छा है देन आपका प्रोडक्ट कैसा भी हो वो मार्केट हो जाता है। बट अगर आपका बहुत अच्छा प्रोडक्ट भी है, आप उसको मार्केट नहीं कर पा रहे हैं, लोगों तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं, तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। Then product placement and distribution strategy की प्रोडक्ट जो आपने बनाया है आप उसको डिफरेंट स्टेट्स में या फिर डिफरेंट डिफरेंट जगह में कैसे उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, ये पूरी स्ट्रेटजी होनी चाहिए। Then challenges in rural product branding. अब चैलेंजेस क्या है, ठीक है ये होना चाहिए, ये हो रहा है, गवर्नमेंट इतना कर रही है, फिर भी क्या चैलेंजेस हैं? चैलेंजेस हैं कि डिप्राइव्ड मार्केट्स हैं, डिप्राइव्ड लोग हैं, मल्टी लिंग्विस्टिक कस्टमर बेस है, लो लिटरेसी है, difficult in understanding brand asset. ये तो एक बहुत बड़ी चुनौती है आज के टाइम पे भी, कोई भी नहीं समझ पाता कि अगर आप ब्रांड बनाते हैं तो वो एक अपने आप में असेट होता है। ब्रांड अगर एक बार ब्रांड बन गया, जैसे आज के टाइम पे आपको पता है मैगी, हम मैगी ही बोलते हैं, हम जैसे टूथपेस्ट के लिए हम कॉलगेट वर्ड ही यूज करते हैं, तो वो अपने आप में एक ब्रांड है, है ना। तो इस टाइप से कि अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए ब्रांड की कि ब्रांड अपने आप में एक असेट बन जाता है। तो ये चैलेंजेस अभी भी रूरल एरियाज में है। Maintaining the relevancy and the consistency, कोई स्टार्ट तो करता है बट क्योंकि चैलेंजेस हर चीज में स्टार्टिंग में आते हैं तो बट उसमें हैंड होल्डिंग नहीं हो पाती है तो कंसिस्टेंसी नहीं बनती है। Branding is a costlier affair, वो सस्ता भी नहीं अगर आपको ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन है ना आईपीआर, अगर आप सारे इश्यूज देखोगे तो ब्रांडिंग एक महँगा इशू भी है, तो अगेन उसके लिए बहुत नॉलेज एंड रीच होनी चाहिए। देन सजेशन क्या है, क्या हो सकता है कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस को यूज किया जाए प्रोडक्ट बनाने में, स्पेशलाइज प्रोडक्ट। आप देखोगे जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है वो इसी को बेसिकली प्रमोट कर रही है कि जीआई टैग्स और जो पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट की फेमस चीज है उसको आगे प्रमोट किया जाए। Creating brand ambassador by the government, क्योंकि आप देखोगे <laughs> जो प्राइवेट एंटिटीज होती हैं या फिर जो प्रॉफिट मेकिंग एंटिटीज होती हैं वो तो अपना प्रमोशन कर लेती हैं एम्बेसडर्स के द्वारा या फिर जो भी होते हैं, बट यहाँ पे क्या है गवर्नमेंट उनको प्रोवाइड करे ब्रांड एम्बेसडर्स बना के सो दैट कि उनके प्रोडक्ट की भी मार्केटिंग हो सके। Highlighting the product feature so that तब मार्केट में लोगों को पता चले कि इस प्रोडक्ट के फीचर क्या है। तो effective marketing through rural collectives, तो इसमें क्या है इफेक्टिव मार्केटिंग अगर जो लोग एक ग्रुप बना के या फिर क्लस्टर बना के या फिर एफपीओ बना के करते हैं तो उसके लिए क्या है जो गवर्नमेंट अभी कर रही है वो क्या है, एक तो eNAM, तो eNAM का सबसे बड़ा फायदा क्या है कि आपको रियल टाइम में दूसरी मंडी का दूसरी जगह का आपको प्राइस पता चल जाएगा फॉर अ पर्टिकुलर क्रॉप, तो आपको मंडी में जाने से पहले ही पता चल पाएगा, तो आप अपनी एक चॉइस बना सकते हैं कि किस मंडी में जाके आपको सेल करनी है अपने प्रोड्यूस को। तो ये एक बहुत एक अच्छा इंपॉर्टेंट इंटरवेंशन है। Then developing rural hearts into the Gramin agriculture market, creation and utilization of agriculture market infrastructure fund, और साथ ही साथ गवर्नमेंट ने agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर फंड अभी बनाया है, one lakh crore rupees last year इसके लिए लॉन्च किया गया है। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, तो बेसिकली जो फेज थ्री ऑफ द ग्रामीण प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, उसका बेसिकली यही एम है कि जो हमारी हैबिटेशंस है, पहले फर्स्ट फेज में सेकंड फेज में तो हैबिटेशन कनेक्शन के लिए था, और थर्ड फेज में स्पेशली फोकस किया गया है कि जो ग्रामीण agriculture मार्केट्स हैं उन तक रोड्स को पहुंचाया जाए, सो दैट कि वो रियल टाइम में या बेसिकली जब प्रोड्यूस मार्केट में आता है उसके बाद हम उसको कहीं भी पहुंचा सकें। Then cluster based approach, vital issues and challenges क्या है, हैंडलिंग मार्केटेबल सरप्लस की, मार्केटेबल सरप्लस क्या होता है जो फार्मर ने प्रोड्यूस किया है जो रेडी है मार्केट करने के लिए या फिर सेल करने के लिए, तो उसकी प्रॉपर हैंडलिंग हो, टेक्नोलॉजी या इनोवेशन का यूज किया जाए, मार्केटिंग चैनल्स प्रॉपर होने चाहिए, इनवाइटिंग इन्वेस्टमेंट, चाहे प्राइवेट इन्वेस्टमेंट है चाहे फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि अगर वो आएंगे तो प्रोसेसिंग बढ़ेगी, उससे एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा और बेटर रिटर्न भी मिलेंगे। अवेयरनेस ऑन मार्केटेबिलिटी, तो अगर आप देखोगे पूरा जो फोकस किया गया है, पूरा जो ऑथर ने जो पहले आर्टिकल में फोकस किया है वो किस पे किया है, मार्केटिंग, ब्रांडिंग और प्रोडक्ट मेकिंग। तो अगेन जो इसका जिस्ट है वो यही है कि जो हमारा रॉ प्रोडक्ट अभी तक फार्मर सेल करते हैं, अगर वो रॉ की जगह कुछ पोस्ट प्रोसेसिंग या फिर प्रॉपर प्रोडक्ट फॉर्मेशन, देन उसकी ब्रांडिंग, देन उसकी मार्केटिंग करें तो उसको अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। देन स्टोरेज कैपेसिटी कांस्टेंट, तो ये सारी चीजें मार्केटिंग से रिलेटेड है। देन NABARD के लिए अगर आप अभी से प्रिपेयर कर रहे हैं या अभी तक आपने प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की है फॉर Phase 2, तो आप जरूर करें। Phase 2 के लिए ixambee लेकर आया आपके लिए specific 5 mock test for ESI, 5 mock test for ARD and 5 mock test for English writing, जो कि descriptive टाइप ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे आपको मिलेंगे, पूरा जैसा आपका एग्जामिनेशन पैटर्न है वहीं पे, और साथ ही साथ इसमें आपको पर्सनलाइज्ड फीडबैक और इंडिविजुअल इवेल्युएशन किया जाएगा, और इसके साथ साथ regular live classes, study notes and ये सारी चीजें आपको मिलेंगी। तो आपने अभी तक नहीं ज्वाइन किया तो आप आज ही ज्वाइन करें and you can get the 42% off जो हमारा बिग बी डे ऑफर चल रहा है, तो आप उससे 42% ऑफ भी ले सकते हैं। अगर आपको लगता है कि रिजल्ट आने के बाद अगर सिलेक्शन नहीं हुआ तो मेरे पैसे वेस्ट हो जाएंगे, तो आप उसके लिए निश्चिंत रहें, ixambee will refund 100%। Okay, तो अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप हमें इस नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। तो अब हम फिर से आते हैं अपनी rural marketing पे। तो जैसे मैंने आपको बताया, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना का भी एक इंटरवेंशन है और वो काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो Phase 3 है वो किसके लिए है बेसिकली, स्पेशल मेंशन किस चीज के लिए, all weather road connectivity to the Gramin agriculture markets, higher secondary schools and hospitals. तो आप देखिए ग्रामीण agriculture मार्केट्स को इसमें फोकस किया गया है। बाकी आप सारी चीजें पढ़ सकते हैं, हम हर चीज को यहाँ पे एलेबोरेट नहीं करेंगे, PDF आपको मिल जाएगा तो आप इसको जरूर पढ़ें, आपको Phase 2 के लिए काफी इससे हेल्प होगी। Then अगर आप देखें, अ, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना जो थर्ड है वो 2019 में स्टार्ट किया था और इसका टारगेट है कंस्ट्रक्टिंग 1.25 लाख किलोमीटर। तो 2020 के NABARD में ये क्वेश्चन पूछा गया था। Then उसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड गवर्नमेंट की दो स्कीम चली, तो दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना और प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना सौभाग्य, दोनों ही, अ, मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंदर है। ग्रामीण agriculture मार्केट और उसका क्या स्ट्रक्चर है आप ये देख सकते हो कि सारे ही जो चाहे प्राइमरी होलसेलर है, सेकेंडरी है, टर्मिनल मार्केट या फिर एक्सपोर्ट है, वो सारा किस पे डिपेंड करता है, ग्रामीण agriculture मार्केट में। तो अगर ग्रामीण agriculture मार्केट को हम इक्विप कर देंगे ये सारी चीजों से तो हमारी ये सारी चीजें सुधर सकती हैं, या फिर इसका बेनिफिट डायरेक्ट फार्मर को भी हो सकता है। अगर आप देखोगे तो अभी फार्मर ने सेल कर दिया, उसके बाद सारा जो प्रॉफिट है वो बाकी जो होलसेलर्स हैं उन्हीं का होता है। eNAM के बारे में हम देखेंगे 14 अप्रैल 2016 को स्टार्ट किया गया था। फैसिलिटीज इसमें क्या है, एक तो फ्री है रजिस्ट्रेशन इसमें फार्मर के लिए, प्रिवेलिंग कमोडिटी प्राइस और अराइवल टाइम से पहले वो देख सकता है, तो वो खुद सेलेक्ट कर सकता है कि किस मंडी में जाके उसको अपना प्रोड्यूस सेल करना है। Then infrastructure भी क्रिएट किया गया और उसकी फ्री एक्सेस फार्मर को दी गई है। तो जो free of cost quality assaying होती है, क्वालिटी असेइंग मतलब जो वो प्रोड्यूस लेके आ रहा है उसकी जो क्वालिटी चेक है वो, अ, फ्री ऑफ कॉस्ट eNAM में किया जाता है। और फार्मर बहुत ज़्यादा, फार्मर को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने पास की मंडी में जाएगा और वहाँ पे वो अपने प्रोडक्ट को दे देगा और जिस भी मंडी में सेल हुआ होगा वहाँ पे वो खुद जाके ट्रांसफर हो जाता है। उसके लिए गवर्नमेंट थ्रू ऑपरेशन ग्रीन्स फंडिंग करती है।
देन ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। eNAM मंडी लोकेटर ऐप भी है, गवर्नमेंट ने ऐप भी बनाई है अभी। eNAM जो पोर्टल है वो इंडियन 11 इंडियन लैंग्वेजेस में वर्क करता है। अगर आप एज ऑफ मार्च 31, 2018 देखेंगे तो हमारे इंडिया में कितनी एपीएमसी मार्केट्स थे, 6,946, और अभी 1000 मार्केट, मा-, agriculture मार्केट्स को लिंक कर दिया जा चुका है और इस बार का जो टारगेट है वो भी 1000 मार्केट को लिंक करना है। देन किसान रथ मोबाइल ऐप है। किसान रथ मोबाइल ऐप बेसिकली इसी चीज के लिए लॉन्च की गई थी, स्पेशली जो कोविड सिचुएशन 2020 में तो ministry of agriculture and farmer welfare ने किसान रथ को लॉन्च किया सो दैट कि ये फार्मर को ये फैसिलिटी मिली सूटेबल ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स की for their transportation of agriculture produce. तो इस चीज के लिए किसान रथ मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया था। देन एफपीओज, तो एफपीओज का गवर्नमेंट ने टारगेट बनाया हुआ है पहले से 10,000 एफपीओज बनाने हैं बाय 2027 एंड 28। उसके लिए बजटरी एलोकेशन भी किया गया 6,865। क्लस्टर एरिया अप्रोच, तो जैसा अभी हमने डिस्कस किया कि अगर हम पर्टिकुलर क्लस्टर ओरिएंटेशन या फिर जीआई बेस्ड अपने प्रोडक्ट को डेवलप करेंगे तो उसकी मार्केटिंग अच्छी होगी, तो डेफिनेटली उनको अच्छे प्राइस मिल सकेंगे। Then transportation of rural heart to the formidable ग्रामीण agriculture मार्केट, तो जो हमारे रूरल हार्ट है एग्जिस्टिंग उनको agriculture, अ, मार्केट में या ग्रामीण agriculture मार्केट्स में कन्वर्ट करना ये पूरा एम है। तो बेसिकली 22,000 रूरल हार्ट्स हैं जिनको कन्वर्ट किया जाना है, 2018-19 से ही इस पे काम चल रहा है। देन agriculture मार्केटिंग की बात करें तो बेसिकली agriculture मार्केटिंग जो इंफ्रास्ट्रक्चर है एएमआई, उसकी स्कीम है integrated scheme for agriculture marketing. तो ये पूरी हमारी कंट्री में चलती है जो रू-, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर और बेसिकली agriculture मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, या eNAM जो है वो इसके अंदर ही कवर होता है। अगर आप बजटरी एलोकेशन भी देखोगे तो बजटरी एलोकेशन भी integrated scheme for agriculture market के अंदर ही एलोकेशन किया जाता है। देन agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर फंड भी इसी को हेल्प करता है क्योंकि वो पोस्ट प्रोसेसिंग के लिए हेल्पफुल है। देन एक आर्टिकल था पंचायती राज पे, तो Panchayati Raj is again important because of ESI। ESI और रूरल डेवलपमेंट दोनों में इससे क्वेश्चन आते हैं NABARD में। तो कुछ बेसिक चीजें जो आपको पता होनी चाहिए कि बलवंत राय मेहता कमेटी ने 1957 में रिकमेंड किया था थ्री टीयर पंचायती राज सिस्टम, तभी से स्टार्ट हुआ पंचायती राज का। पंचायती राज क्या है? Democratic decentralisation. डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन क्या होता है कि जो अंतिम छोर पे व्यक्ति बैठा हुआ है उसके बारे में या उसके, उसके लिए क्या यूजफुल है वो वहां से स्कीम का डेवलपमेंट किया जाए। तो ये बेसिकली डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन का प्रोसेस होता है। अशोक मेहता कमेटी ने 1977 में सजेस्ट किया need of two tier system. Then GV के राव कमेटी ने एडवाइस किया था कि लोकल गवर्नमेंट में इलेक्शन, इलेक्शंस होने चाहिए। एल एम सिंघवी कमेटी ने रिकॉग्नाइज किया था need of constitutional amendment. 73rd constitutional amendment किया गया 1992 में। ये जो 73 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था ये केम इनटू फोर्स आया 24 अप्रैल 1993 में, और 24 अप्रैल को ही हम पंचायती राज दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं।
देन रिप्रेजेंटेशन ऑफ वुमेन, तो वुमेन बेनिफिशियरीज को या जो वुमेन है उनको वुमेन एम्पावरमेंट के लिए गवर्नमेंट ने फिक्स किया कि जो इसमें आर्टिकल 243 है उसके अकॉर्डिंग जितनी भी पंचायत की सीट्स हैं not less than one third, तो एटलीस्ट वन थर्ड सीट्स रिजर्व रहनी चाहिए for the, uh, female candidates. Then through the constitutional guarantee only one third, but कई सारे स्टेट्स हैं, 20 स्टेट्स हैं जिन्होंने लगभग 50% रिजर्वेशन दिया है वुमेन को, uh, लोकल लेवल रिप्रेजेंटेशन में। तो ये पंचायती राज के बारे में और उसमें स्पेसिफिकली वुमेन का कितना पार्टिसिपेशन है उसके लिए। देन ई ग्राम स्वराज पोर्टल है, तो ई ग्राम स्वराज पोर्टल एम्फेसिस है ई ई गवर्नेंस ऑपरेशन से रिलेटेड, और ये कब लॉन्च हुआ था? अप्रैल 2020, 24 अप्रैल को, जिस दिन नेशनल पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। लास्ट ईयर इसको लॉन्च किया गया था। इसके साथ आपको ध्यान हो तो एक और स्कीम लॉन्च की गई थी, Swamitva scheme. Swamitva scheme last year pilot basis पे लॉन्च की गई थी, इस साल गवर्नमेंट ने डेडिकेट कर दिया फॉर ऑल विलेजेस, वो बेसिकली रिकॉर्ड होल्डिंग के लिए है। देन मार्केटिंग की जो हम बात कर रहे थे उसमें कुछ मार्केटिंग मॉडल्स हैं, कम्युनिटी मार्केटिंग मॉडल्स हैं, जैसे हॉपकॉम्स मॉडल है, ये बेसिकली कर्नाटका गवर्नमेंट का मॉडल है। Horticulture producers marketing and processing cooperative society limited, ये कर्नाटका गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है। इसी टाइप से वेरियस गवर्नमेंट, जितने भी स्टेट्स हैं सबकी गवर्नमेंट कुछ ना कुछ, अ, मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बनाती है फॉर द देयर, अ, फार्मर्स, चाहे वो हॉर्टिकल्चर हो चाहे agriculture या फिर कुछ भी चीज हो, उसके लिए गवर्नमेंट बनाती है। तो ये मॉडल्स हर जगह according to based, uh, need based बनाए जाते हैं। Then model operated by Karnataka state mango development and marketing corporation, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो कर्नाटका है, आंध्र प्रदेश है, ये मैंगो प्रोडक्शन में भी लीडिंग है। आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा मैंगो प्रोडक्शन होता है अभी के हिसाब से, तो वहां पे कुछ ना कुछ मार्केटिंग स्ट्रेटजी बनाई जाती है सो that कि उससे अच्छा रेवेन्यू जनरेट हो सके। एफपीओ से इनिशिएटिव्स लिए गए हैं, model operated by Puther FPO Kodagu Karnataka में, model operated by Palamnar farmer producer organisation. तो फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन ने भी initiatives लिए हैं फॉर द मार्केटिंग और the branding of their produce. Similarly voluntary organisation ने, जैसे यूएस है, यूनिवर्सिटी ऑफ agriculture साइंसेज, उनका एलुमनाई एसोसिएशन है, उन्होंने एक मार्केटिंग मॉडल बनाया बेंगलोर में। Then model by the private players, तो आप सभी को पता है प्राइवेट कंपनीज भी मार्केटिंग करती हैं क्योंकि उससे उनको भी बेनिफिट होता है और फार्मर को भी बेनिफिट होता है। तो इसके लिए model operated by Tensiri vegetable and Karnataka में, model operated by the Shenoy fruits and Karnataka, Karnataka का है ये भी। Mode operated by the village story, village story model भी है कर्नाटका में। तो ये बेसिकली प्राइवेट एंटिटी से ऑपरेट होते हैं। तो बेसिकली कहने का मतलब है कि जितने भी मार्केटिंग मॉडल्स हैं वो स्टेट गवर्नमेंट अपने लेवल पे भी करती है। इसके अलावा, जो एफ पी ओज हैं वो भी इस काम को कर रहे हैं क्योंकि क्लस्टर बेस्ड अप्रोच है, तो एक वो क्या है कि कलेक्शन होना चाहिए फार्मर का, वो साथ में कर सके। देन कुछ वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन फार्मर्स को हेल्प करते हैं, सिमिलरली प्राइवेट प्लेयर्स भी फार्मर्स को हेल्प करते हैं। So this is all for the rural marketing issue of the Kurukshetra magazine September 2021। दोस्तों इसका PDF आपको हमारे AgriBee Telegram channel में मिल जाएगा, तो आप उसे जरूर ज्वाइन करें। और अगर आपको हमारा ixambee के कोई से भी कोर्स को एनरोल करना है तो आप एनरोल कर सकते हैं, NABARD, आरबीआई से भी, ibps afo या फिर कोई भी एफओ, आपको अभी बिग बी डेज में 42% ऑफ मिलेगा, तो डेफिनेटली आप इसका फायदा उठाएं। एंड हमारे ixambee की साइट पे आपको किसी भी एग्जाम के लिए मॉक टेस्ट मिल जाएंगे विच आर एब्सोल्युटली फ्री, तो आप फ्री मॉक टेस्ट को भी जरूर अटेम्प्ट करें और आप खुद को एनालाइज करें, अपनी प्रिपरेशन देखें और आप अच्छे से अपने एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करें। Thank you all of you for watching and have a good day ahead.